नमस्तार महगु जूही वर्मा और आप देख रहे हैं न्यूज लाइव एमपी रॉटकॉप भहिया उक्चुनाव मध्यप्रदेश में सर्वाएं और उसमें जीतना बहुत जरूरी है खास तोर से तब जब आप एक पुराणी पार्टी पदल कर दूसरी पार्टी में आएगे यानि कॉंग्रेस छोड़कर आप बीज़पी में शामिल हो और अब उक्चुनाव जीतना है और ऐसे में बेटा अगर कोई विवाद खड़ा कर दे आपकी कॉंश्पिंसी में तो समझे कि बड़ा सर्दर हो जाना है यही सर्दर्द हुआ प्रद्यूम सिंग के साथ जो सिंधिया समर्थक है और अब उन्हें उच्चुनाव लड़कर जीतना है सदन में बहजना है और फिर मंत्री भी बनना है ऐसे में उनके बेटे का वीडियो वाइरल हुआ जिसमें वो पुलिस वाले से कापी विवाद करता हुआ दिखाई दिया बेटे का नाम है रिपुदमन नाम तो रिपुदमन है लेकिन उसके अंदर का जो घमन उसका दुश्मन बन चुका है उसका दवन बिल्कुल है वैसे तो प्रद्यूम सिंग न जाकर वहां माफी मांगी चालान भी कटवाया लेकिन इतने से वो बिल्कुल खुश नहीं है उन्होंने तय किया कि बेटे को अभी और सबग सिखाया जाना स्वरूरी है तो श्रम दिवस था तो निकल गए बेटे को साथ मिलेकर और सारवजुनिक शौचालीं की सफाई करवाई उससे वाड वाड हुमे सफाई करवाई पार्च साथ किये ताकि बेटे के अंदर के घमन का गमन हो सके और वो अपना नाम रिकु दमन साथ कर सके वैसे तो पुद प्रद्मीम सिंग इसके लिए काफी फेमस है वो पहले भी उनके इस तरह के वीडियो का ख्याम हो चुके हैं साथ सफाई करते हुए लेकिन बेटे को ये मौका पहली बार मिला कि उसे लेकर गए और श्रम दिवस के दिन बकायदा मजदूरों की तरह उससे काम कराया आप भी एक बर ये वीडियो ज़रूर देखें किस तहा मंत्री जी के साहबजादे शोचालें की सफाई कर रहे हैं को अब इस वीडियो के जरिये मंत्री जी ने छो चाहा था वो तो हो ही गया उनके पुराने सारी गलतियां मंत्री बेटे की भी गल्तिया भूलकर अब शेत्र में मंत्री जी की वाहिए हुए है। उनके इस आम आधमी के तरीके की जो कदम है जो उनकी सहचता है उसे देखकर लोग उनकी सहहाना कर रही है। याने की बेटे की गल्ति को भी किस तरह प्रद्युम सिंग ने तारीफ में बदल लिया ये सीखने की बाखर है। सिंधिया समर्थक में ये सापित कर दिया कि वो कोई कच्छी लोई लेकर नहीं आये है। वो चुनाफ जीते की रादे से आये हैं और पूरी ताकफ लगा देंगे। उत चुनाफ तक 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 उसे जीतें, सदन में पहुचें और शिवराक्ष कैबिरेट में उसी रुथबे के साथ बैठें जिस तरह कमलनाथ कैबिरेट में उचाये ज़ते है। नमस्क्राब